महिलाओं को अक्सर माटी साथ समचा जाता रहा है जो किसे भी धाँचे में खुद को ढाल लेती है मगर बदलते वक्त के साथ साथ महिलाओं ने भी अपने प्रिवर्टी को बदला है और अब महिलाएं धाँचा ही बदलने लगी है इनी महिलाओं में दिल्ली हाई कोट की पहली महिला जज लीला सेट का नाम में शामिल है उन्होंने अपने कारेकाल में कई ऐसे पैसे लिए जिसने देश्वा समाज को एक नई दिशा दी उन्होंने निर्भया बलातकार मामले के बाद बलातकार विरोधी कानून को सक्त बनाने में अपनी एहम भूमी कर दर्ज कराई थी और इतना ही नहीं सेख्त परिवार के संपत्ती में बेटियों को समान अधिकार दिलाने का फैस्टा भी होनी का था लीला की उपलब्दियों पर नदर डाले तो वो 5 अगस्त 1991 को हिमाचल प्रदेश हाई कोट की चीफ जस्टिस बनने वाली पहली महिला बनी थी जबकि भारत के सर्वोच नियाले द्वारा सीनियर काउंसल के रूप में नामित होने वाली पहली महिला के तौर भी हुने जाना जाता है और तो और 5 मई 2017 को जबलीला की मौत हुई तो उनकी इच्छा के नुसार उनका शरीर मेडिकल रिसर्च के लिए दान कर दिया गया